हलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेक्नो इंस्टूट आफ इंडेस्टर ट्रेनिंग जमसेदपूर जारखंड तो आज मैं इस इंस्टूट के बारे में आपको बताऊंगा इसके खासियत के बारे में बताऊंगा और ये बताऊंगा ये ट्रेनिंग क्यों दूसरे ट्रेनिंग इन एक अच्छा skilled technician या इंजिनियर बन सकते हैं तो अगर आप instrument engineer, instrument technician, electrical engineer, electrical technician, PLC, SCADA, safety officer, HVAC technician का course करना चाह रहे हैं तो ये institute आपके लिए best होगा तो चलिए आपको हम इसका lab दिखाते हैं तो ये इसका classroom है उसको आपको क्या बोलते हैं एमिटर ठीक है ये इसका PLC lab है जहां आप PLC का training ले सकते हैं PLC और SCADA training यहां sufficient quantity में PLC और उसका simulator लगा हुआ है ताके हर student एक individual PLC और simulator पासके और hands-on practical training उस पे ले सके अगर आपका practical training अच्छा होगा तो आप एक अच्छे skilled engineer और technician बन सकते हैं तो यह इसका HVAC का lab है जिसमें compressor, domestic AC, split AC, central AC यह सारे चीच अविलेबल है तो आप इसमें अच्छा training ले सकते हैं और एक अच्छा skilled HVAC technician बन सकते हैं यह duct है ताके stiller plant, central plant कैसे काम करता है उसके बारे में आपको पता चल सके हैं यह इसका control panel है यह HVAC का simulator panel है जिसमें technician वगरा अपने से wiring disconnect करके खुद से training लेते हैं यह इसका electrical lab है जिसमें star delta, VFD, doll starter, motors, transformer यह सब के बारे सिखाया जाता है तो आई आगे चलते हैं यह domestic electrical का lab है जहां पर domestic wiring वगरा आप सिख सकते हैं और यह इसका instrument lab है यह इसका instrument lab है जिसमें motor control panel, SCADA, PLC और यह एक mini plant बना हुआ है ताके आपको real plant के बारे में concept clear हो सके किस तरह से real plant में हम लोग field instrument को connect करके PLC से connect करके SCADA के थुरो पूरे plant को control करते हैं अगर यहां से हम इसको start करना चाहें तो compressor start हो जाएगा जैसा आप देख सकते हैं कि pressure बढ़ रहा है इसको stop कर देते हैं फिर यहां पर जितने भी process variable है जैसे pressure, temperature, level, flow वो सारे instrument अविलेबल है और वो भी sufficient quantity में अविलेबल है प्लस test equipment भी सारे अविलेबल है ताकि हर students individual उसमें hands on practical training ले सकें इस instrumentation में यहां के खास बात यह है कि आपको साथ ही साथ fire and gas instrument का भी training दिया जाता है और vibration measurement का भी training दिया जाता है तो यह थी techno institute के बारे में उमीद करता हूँ कि आप सही जगा और सही training पा सकें जहां अगर hands on training अच्छा होता है तो ही आप एक अच्छा skill technician बन सकते हैं या engineer बन सकते हैं थैंक्स for watching थैंक्स